Washing machine slow speed problem. खाली में तो अच्छे स्पीड देता है, लेकिन जैसे ही हम उसमें कपड़े डाल देते हैं तो उसकी स्पीड काफ़ी स्लो हो जाता है। ऐसे ही फॉल्ट आपके washing machine में आ रहे होंगे तो कैसे अपने washing machine को अपने घर पर खुद से ठीक कर सकोगे? चलिए हम आपको हमारे washing machine को दिखाते हैं, आप अपने washing machine को चेक कर लेना। तो ये देखिए, ये है हमारे पास सेमी ऑटोमेटिक washing machine. दोस्तों, washing machine को चेक करने के लिए आप पहले अपने बिजली की बोर्ड से इस तरीके से प्लग को बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद अपने washing machine के पीछे के साइड चलकर ये जो कवर होते हैं, इसमें छोटे छोटे पैच लगे होते हैं जिसको आप निकाल लेंगे। उसके बाद ये कवर खोलना है। कवर खोलने के बाद अपने washing machine में देखिए जो मोटर होते हैं उसको ध्यान से देखेंगे तो कई बार ऐसा होता है कि वहाँ से पानी रबड़ के सील से लीक होकर इस मोटर में गिरता है, तो पूरा पानी मोटर में गिरने की वजह से ये मोटर खराब हो जाते हैं, काम नहीं करते हैं ठीक से। इसी तरीके से इस साइड भी आप चेक कर सकते हो ये वाली मोटर को। जब आप ये चेक कर लेते हैं कि आपके washing machine में मोटर में पानी नहीं गिरा है, फिर भी स्पीड काफी स्लो चल रहा है, तो कैसे चेक करेंगे? इसके लिए आप अपने washing machine के कैपेसिटर को चेक करना है। देखिए, कैपेसिटर के जो वायर लगे रहते हैं, कैपेसिटर में चार वायर होते हैं, सबको बारी बारी करके खोल देने हैं। कैपेसिटर को अलग करने के बाद आपको लेना है बिजली की बोर्ड। ये देखिए, मैं आपको नीचे दिखाता हूँ, ये है बिजली की बोर्ड, जिसे आप ऑन कर लेंगे और टेस्टर लगाकर इस बिजली की बोर्ड में करंट चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं ये टेस्टर यहाँ पे जल रहा है, यानी कि हमारा बिजली की बोर्ड में पावर आ गया है। जब आप कैपेसिटर को चेक करें तो चप्पल पहन सकते हैं और साथ ही साथ ये जो कैपेसिटर के वायर होते हैं उसको ध्यान से देख लें, कहीं नीचे से ये देखते हैं इस तरीके से कटा तो नहीं है। ऐसे कंडीशन में इसको ऐसे हाथ से ना पकड़े, नहीं तो करंट लग सकते हैं। तो पहले आप अपने कैपेसिटर के वायर को देख लें फ्रेश है कि नहीं। जब वो फ्रेश है तो ऐसे इस तरीके से कैपेसिटर की दोनों वायर को पकड़कर ये बिजली की बोर्ड के सॉकेट में ऐसे डालेंगे तो यहाँ पर थोड़ी सी स्पार्क होगी और इसे आपस में ऐसे जुड़ाने हैं ये। तो इसकी स्पीड यानी कि फटाका जैसे फूटे तो पता चले कि ये जो कैपेसिटर है वो अच्छा है। अगर बिल्कुल शांत आवाज आए, बिल्कुल थोड़ी सी ही आवाज आए तो कैपेसिटर खराब हो गए हैं। ऐसे चेक कर सकते हैं अपने घर पर। जब आपको पता चल जाए कि आपके washing machine की कैपेसिटर खराब है तो मार्केट में जाने के बाद इसी तरीके से इस नंबर को दिखाएँगे तो सेम नंबर के आपको कैपेसिटर मिल जाएँगे। तब उसे आप अपने इस washing machine की जो वायर आपने कैपेसिटर के निकाले हैं उसको कलर से कलर ज्वाइंट कर सकते हो।
तो यहाँ पर देख सकते हैं इनके वायर को कलर से कलर आप जोड़ेंगे कैपेसिटर के, उसके बाद इनमें अच्छे से टैपिंग कर लेंगे। कई बार washing machine की मोटर में पानी पड़ने की वजह से मोटर खराब हो जाते हैं या फिर उसकी कैपेसिटर कमजोर होने की वजह से मोटर स्लो चलते हैं। तो आप अपने washing machine की प्रॉब्लम को पहचान सकोगे। हम फिर से मिलेंगे कोई नई वीडियो में नई जानकारी लेकर।